Dear Students, Today we discuss BSE Final Year topic Amino Acids and Protein. In this topic Amino Acids and Protein will be discussed Acid Best Behavior of Amino Acids. Amino Amal Ka Amal Ourshara Vibha. BSE Final Year का एक लेक्चर है, उस लेक्चर के हम तरब तर चलते हैं और इसको समझते हैं. जब हम Amino Acids की बात करते हैं, तो हम क्या कहते हैं? उसको समझते हैं. हम यह कहते हैं कि Amino Acids के अंदर NH2, CS2, CAAH इस तरहीके से उसका फार्वूला होता है. यानि कि इसके अंदर Two Tights of Function Group होते हैं. दो प्रकार की क्रियात्मक सम्मू होते हैं. पहला की क्रियात्मक सम्मू जो होगा वो तो होता है Amine और दूसरा जो सम्मू होता है वो कार्वॉक्सलिक एसिड तो कुल मिलाकर हम यह कह सकते हैं कि Amino Acids में Two Tights of Function Group होते हैं. पहला जो Function Group होता है Amino Group यह Basic Nature का होता है और जो CWH यह कार्वॉक्सलिक ग्रूप होता है यह कुंसे Nature का होता है Acidic Nature का. इसलिए Amino Acids जो होता है वो Both Behavior यानि कि अम्ल और शार यानि Acid और बेस दोनों की तरह अपने व्यवहार को प्रदर्शित करता हैं. अब जब यह अपने Nature को शो कर रहा है तो यह किस तरीके से अपने Nature को डेवलफ कर सकता है या शो कर सकता है उसकी तरफ चलते हम लोग हम देखते हैं हमने कहा कि जैसे मेरे बास ने यहां पर एक कोई Compound ले लिया जैसे हमने एक Compound ले लिए है ठीक है यह Amino Acids है जो किसमे एक अब इस Amino Acids को यदि हम समझें और देखें इसके अंदर क्या हो सकता है तो देखो यदि इसका हम Hydrolysis करें यानि कि जल अब बटन करें तो हम लोग जानते हैं कि कार्बॉक्समीक एसिड में एक जो होता है और डोनेटिंग ने चरका होता है Hydrogen यहां से इसरी डोनेट हो जाता है और nitrogen भी बस क्या होता है लोन पर तो hydrogen डोनेट होगा और hydrogen accept कोन कर लेगा Water Molecule का Oxygen तो AC Condition में यहां पर यदि हम लोग देखें तो क्या बन रहा है तो COO negative आयन का formation हो जाता है और Water Molecule जो है वो इस त्रियो पोजेटिव के फोर्म में पार निकल जाता है तो इससे सीधा सा निश्कश यह निकला सीधा सा result यह निकला कि जो CWH होता है वो acidic nature का हो जाता है CWH कों से निचर का हो क्या अपना acidic behavior को शो करने लग जाता है अब आगे एक और और condition की बात करने जा रहा हूं है क्या condition की बात कर रहा हूं मैं यह कह रहा हूं कि मैंने एक वापस आप इसमों कोको ले लिया कि किए अजें़ नहीं इरे अ यह रहे हूं हो उतिया लिए पिर मैंने वाटर मॉलिकुल से रियक्शें करवा दी अ मि उते हमारे पास न से मिल ने चलिए हुए तो यहां पे जो water molecule पहली बाली reaction में यहां पर water molecule react as a base और दूसरी बाली reaction में water molecule react as a acid देखो क्या होगा हम देख रहे हैं कि यहां पर amine group में nitrogen क्यों पर लॉन पहरें यह hydrogen निकलकर किसके पास आगया एनस्टू के पास आगया तो क्या हो सकता है और CH यहां पर बन जाएगा एनस्ट्री पोजेटिव और यहां पर COO Nage और यहां पर O H लिए है तो एक जो amino acid से यदि water molecule से reaction करता है तो उसमें hydrogen donate हो जाता है और दूसरे में hydrogen accept हो जाता है पेले में जो hydrogen donate हुआ वो कार्वाक्सली ग्रूप की द्वारा हुआ और दूसरे में जो hydrogen accept हुआ वो amine group की द्वारा हुआ इसका मतलब यह है कि यहां पर amino acids अपना acidic और basic दोनों प्रकार का behavior शो करने लग जाता है clear है कौनसा nature शो करता है तो दोनों प्रकार के अपने behavior को एक साथ में शो करने लग जाता है अब देखो कभी कभी क्या होता है उसके बारे में भी बात करने लिए तो दो हमने यहां पर देगी एक पहले में तो carboxly acid की का अपना acidic nature है दूसरे में NH2 group के कारण क्या हो गया basic nature है अब इसको हम एक सरीके जोर समस सकते क्या कभी कभी ऐसा होता है कि जो amino acids होता है वो खूद ही एक group hydrogen को donate करता है और दूसरा उस hydrogen को वापस gain करता है देखें कैसे हमने लिखा CHR NS2 और यहां पर आगे अशी ड़ल होता है तो Lewis का नुसार जिसके उपर लोन पेर होगा वो Lewis बेस की तरफ behavior को show करेगा तो यहां पर यह होता है कि यह hydrogen जो है वो यहां से नुकल कर NS2 के पास चला जाता है ऐसी condition यदी होती है तो हम क्या लिख सकते हैं NS3 positive और COO negative यानि एक ही compound के उपर negative और positive चार्ड दोनों एक साथ आ जाते हैं क्या जाते हैं क्या जाते हैं दोनों एक साथ में वहां पर develop हो जाते हैं तो यह कह सकते हैं कि CWH अपना acidic nature दे रहा है तो NS2 अपना basic nature दे रहा है जब एक reaction देवारा हो और मैं आपको इसको समझा सकता हूं क्या है देखो अब मैं ऐसा बता रहा हूं कि यदी मैंने इसको A से कुछ लिख लिए अब यहां पर COO के उपर negative चार्ज है यानि यह कौन सा आयों है? acidic आयों कौन सा आयों है? acidic आयों जो अपना acidic nature को शोग कर रहा है अब क्या हुआ? मैं उसकी तरफ चल रहा हूं तो मैं यह बता रहा हूं कि suppose यहां पर मैंने age positive की reaction करवा दी किस reaction करवा दी? age positive तो जब age positive की reaction होगी तो nitrogen के पास में क्या है? लॉन पर हाइट्रोजन कहां चला जाएगा? इस nitrogen के पास चलाएगा तो यहां पर क्या होगा? अब यह पहली condition होगी और आगे चले यदी में इसमें एक और और age positive की reaction करवा दो तो अगला का चलाएगा? तो NH3 positive CHR और CWH जो लास्ट वाला compound बना है वो अपना basic ion कहलाता है क्यों सा एक कहलाता? basic ion क्यों? क्योंकि acidic ion यह इसलिए कि इसलिए कि कि इसलिए पर COO के उपर negative charge है और वहाँ पर देखें तो NH3 को पर कुछ सा charge है? positive charge है इसलिए इसलिए हो जाता है अब यह यहां पर हुए रिवर्सिबल का sign लगा रहा मतलब यह reaction रिवर्सिबल भी होगी कैसे उतिये देखें? यदि मैं इसकी reaction basic ion की reaction OH negative के साथ करवा दो तो यहां से CW यह से कहला H OH के साथ reaction जलेगा तो यहां पर आगा negative का है तो हम यह कह सकते है कि जो amino acids होता है वो amino acids अपना acidic or basic दोनों प्रकार काised, कहाईवियर एक ही compound में show करने लगता, क्या करने लगता है एक ही compound में show करने लगता है इसलिए ज़ एक ही compound में, दो प्रकार के charge devilish हो जाताे हैं तो उसे drizzle iron के उसे ज्युटर iron के नाम से जाना जाता है कुन सा एर का जाता है जूटर आयर जिसमें नेगेटिव और प्रूजेटिव चार्ड जनी बोथ चार्ड प्रेजेंट इने अल्ली वन एक ही कंपाउंड में दोनों प्रकार के चार्ड यदी आ जाते हैं तो उसको क्या कितम जूटर आयर जूर्ट आयर एंज लेटर आपकि कम आगे भी डिसका सैंगे श्रॉट तरह्ती श्रॉट यूजर आयर जाते हैं अगे भी डिसका सेंगे थैंक बीडिसकी थाल्स